नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि पिछली कुछ वीडियो से मैं आपको डिफरेंट दोष के बारे में पढ़ा रहा हूं। पीछे मैंने पढ़ाया था काल सर्प दोष और उसका निवारण कैसे करते हैं। उसके बाद दूसरी वीडियो में मैंने पढ़ाया था नाड़ी दोष और उसका निवारण कैसे किया जाता है। और स्कंद पुराण के अनुसार इन दोष के निवारण के लिए काशी को बहुत इंपॉर्टेंट माना गया है और काशी में कहाँ इनके दोष निवारण होते हैं वो भी मैंने आपको उन वीडियो में बताया था। आज हम पितृदोष की बात करेंगे। ये भी बहुत बहुचर्चित दोष है। आल्दो बृहत पाराशर होरा शास्त्रा के अंदर पितृदोष के नाम से नहीं बट पितृश्राप के नाम से वर्णन अवश्य है। बट पितृदोष कई बुक्स के अंदर इस तरह से भी मिलता है और स्कंद पुराण में भी पूछा गया है इसके बारे में। तो वो क्या है, कैसे होता है, क्या उसका निवारण है, क्या उसके कारण होते हैं, कैसे मालूम चले कि पितृदोष है घर में, ये सब चीजें आज इस कुंडली इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। बहुत से अवसरों पे लोगों को बहुत सी प्रॉब्लम्स होती हैं जो एक्सप्लेन नहीं की जा सकती, जिनको वर्णन नहीं किया जा सकता। कैसी? बच्चों में बीमारियां चलती रहती हैं, खुद भी आदमी बीमार होता रहता है, कोई भी बिजनेस में नया काम करते हैं तो वो फेलियर हो जाता है, बिजनेस सक्सेस नहीं हो पाता, एग्जाम या कंपटीशन में बैठते हैं तो कंपटीशन को क्लियर नहीं कर पाते, हस्बैंड वाइफ के बीच में बहुत अननेसेसरी और बहुत छोटी बातों पर झगड़े होने शुरू हो जाते हैं, जॉब छूट जाता है या आपका आदर सत्कार में कमी आ जाती है। तो इस तरह की जब प्रॉब्लम्स हों तो इसका एक रीजन पितृदोष भी हो सकता है। ये लिस्ट हालांकि बहुत लंबी है, बट फिर भी कुछ चीजें आपको बताई हैं इसके अंदर जो एस्ट्रोलॉजर्स बोलते हैं कि पितृदोष की वजह से या पितृशाप की वजह से होती। अब कहते हैं कि जो भी मनुष्य इस संसार में जन्मा है वो कुछ ना कुछ कर्म करता है, और चाहे अच्छे कर्म करे चाहे बुरे कर्म करे। गरुड़ पुराण में ये कहा गया है स्पेसिफिकली कि जितने भी गलत काम मनुष्य करता है अपने जीवन में वो उसे भुगतने पड़ते हैं। केवल उसके मरने से या उसके मृत्यु को प्राप्त होने से ही वो काम खत्म नहीं होते, वो उसको बार मृत्यु के बाद भी भुगतने पड़ते हैं। इसी प्रकार से, और ये भी हम जानते हैं कि जब इंसान की मृत्यु होती है तो बहुत तरह के संस्कार किए जाते हैं, मृत्यु संस्कार होते हैं जो, और कई बार क्या होता है कि बहुत ही अननेचुरल डेथ हो जाती है किसी की, और उनके जो संस्कार हैं मृत्यु संस्कार वो भी नहीं हो पाते पूरे। तो इस तरीके से पितृदोष की उत्पन्न होता है। अब उसमें एक चीज के बारे में साफ कहा गया है कि नो फादर और ग्रैंडफादर, यानी कोई भी पिता या आपका बाबा जी, आपके पूर्वज नोइंगली आपको कर्स या आपको श्राप नहीं देंगे। कोई नहीं देता है। आपके पिता, आपके बाबा जी आपको श्राप देना क्यों चाहेंगे? ये बेसिकली हम लोगों के ही इविल डीड्स होते हैं जो हमने अपनी लाइफ में किए होते हैं और जिनका हमको भुगतना पड़ता है, और उसको हम पितृदोष का नाम दे देते हैं। और ये कुछ दोष तो ऐसे होते हैं जो जनरेशन तक चलते रहते हैं, कई जनरेशन तक चलते हैं। ये कहा जाता है कि अगर किसी मैरिड लेडी के साथ, ये कोई शादीशुदा स्त्री स्त्री है, विवाहिता स्त्री है, उसके साथ कोई ह्यूमिलिएशन किया जाता है तो वह दोष, उस तरह का जो दोष होता है वो बहुत लंबे समय तक चलता है, तीन पीढ़ियों तक चलता है। क्योंकि मैरिड लेडीज जो होती हैं, जिनको हम सुमंगली या सुहागन बोलते हैं, वो देवी के इक्विवेलेंट होती है। इसलिए बहुत ध्यान से इस चीज का ये ध्यान रखना होता है। पितृदोष कैसे बनता है इसके बारे में भी कुछ वर्णन है कुछ किताबों में। उनमें कहा गया है नवा घर जो होता है वो पिता का घर होता है, पितरों का घर होता है। पांचवा भाव जो होता है वो पूर्व पुण्य स्थान का भाव होता है, और सूर्य जो प्लेनेट होता है वो पितृकारक होता है। ये हम जानते हैं पिता का कारक होता है, पितृकारक सूर्य होता है। अगर नवे स्थान में सूर्य और राहु बैठे हों और तीसरे स्थान में शनि हो, आई रिपीट, नवे स्थान में सूर्य और राहु बैठे हों, तीसरे स्थान में शनि हो, और वो सूर्य राहु जहाँ बैठे हैं नवे स्थान में, वहाँ पे सिंह राशि ना हो, क्योंकि सिंह राशि होने पे तो सूर्य बली हो जाएगा। तो सूर्य राहु बैठे हों और शनि की दृष्टि हो, तो ये एक क्लासिक केस होता है पितृदोष का। अब इसके अंदर भी बहुत सारी राय है, राय क्या शास्त्रों में लिखा गया है कि सूर्य राहु बैठने से ही पितृदोष कह देना ही, इसके अलावा ये राज, राजयोग भी हो सकता है। सूर्य अगर केंद्र का स्वामी हो और राहु त्रिकोण में हो और वो केंद्र के स्वामी के साथ बैठ जाए तो राहु राजयोग भी बनाता है। तो राजयोग के फल भी आपको मिलते हैं, वहाँ पितृदोष के फल भी आपको मिलते हैं, दोनों तरह के फल आपको मिलते हैं। क्योंकि राहु केतु के बारे में ये कहा गया है, यदि वो केंद्र में हो त्रिकोण के स्वामी के साथ हो, या त्रिकोण में हो केंद्र के स्वामी के साथ हो, तो वो राजयोग बनाते हैं। तो राजयोग भी बन सकता है। वो ध्यान देना है कि सूर्य आपका केंद्र का स्वामी तो नहीं कुंडली में, फिर भी सूर्य राहु साथ हो, शनि की दृष्टि हो, नवे भाव में हो स्पेसिफिकली, तो ये दोष बताया गया है। अब इसका पितृदोष का रेमेडीज क्या बताई गई है? रेमेडीज बताई गई हैं कि जो भी डेथ एनिवर्सरी होती है आपके पेरेंट्स की, आपके दादा की, आपके बाबा की, आपके माता पिता की, उस पे श्राद्ध कर्म अवश्य करना चाहिए। ये करना बहुत जरूरी है, बहुत ही आवश्यक है। और अगर किसी रीजन से ये आप नहीं कर पाते हैं तो ऐसे कर्म आपको परफॉर्म करने हैं कब? पितृपक्ष में। श्रद्धे नवरात्रि से पहले पंद्रह दिन पहले वो पितृपक्ष आता है, उसके अंदर भी ये कार्य आप कर सकते हैं। श्राद्ध कर्म आप काशी और गया में भी कर सकते हैं, at least once in a life time. ये एनुअल श्राद्ध रिचुअल के अलावा है। कभी भी पूरी लाइफ समय में गया के अंदर या काशी के अंदर भी आप ये कर सकते हैं। जब भी कोई घर में मंगल कार्य हो, मैरिज हो या भवन निर्माण हो, आपका कोई भी मंगल कार्य घर के अंदर होता है, तो एक पूजा सुहागन और सुमंगली मैरिड लेडीज की पूजा होती है, वो घर में करनी चाहिए। अमावस्या फॉलिंग ऑन मंडे, जिसे सोमवती अमावस्या बोलते हैं, 108 प्रदक्षिणा करनी है पीपल के पेड़ के चारों ओर और कुछ दान देना है। ऑन ऑल संडेज सूर्य गायत्री का जप करें एटलीस्ट 108 बार, तो इस दोष से मुक्ति मिलती है 100%। जप है ओम भास्कराय वहमे महदयुतिकाराय धीमहि तन्नो आदित्य प्रचोदयात। ये मंत्र आपको करने से पितृदोष से मुक्ति मिलती है, पितृ आपके प्रसन्न होते हैं। काशी के अंदर भी पितृदोष की रेमेडी है। स्कंद पुराण में चैप्टर 97 है, उसमें पार्वती माँ भगवान शिव से पूछती है उनके लिंग के बारे में और देवताओं के विषय में, जो काशी में काशी में स्थित है। काशी में स्थित देवताओं के बारे में और लिंगों के बारे में, शिवलिंग के बारे में वो पूछती है माँ पार्वती भगवान शिव से। तब उनको भगवान शिव बड़े ही प्रेम से बताते हैं कि काशी में परमेश्वर लिंग है और परमेश्वर लिंग के पास एक पौंड है जिसे पितृकुंड बोलते हैं, तालाब है, उसे पितृकुंड बोला जाता है। तो कहते हैं कि अगर मनुष्य वहां जाके रिचुअल्स करे अपने फोर फादर्स के पितृकुंड पे, और परमेश्वर जो लिंग है या पितरेश्वर लिंग है उसकी पूजा करे, तो आपके फोर फादर्स बहुत प्रसन्न होते हैं, आपके पितृ प्रसन्न होते हैं और वो आपको हमेशा हमेशा के लिए आशीर्वाद प्रदान करते हैं। और ऐसे लोग अगर पितृदोष से ग्रसित है, पितृशाप से ग्रसित है, तो उनसे उनको मुक्ति मिलती है। उन्होंने ये भी बताया है इस, उसमें स्कंद पुराण के चैप्टर 97 में कि there is one kund known as Pitrkund, ये तो आपको ऊपर बताया मैंने। और उसके पास ही अनदर तीर्थ है जिसको कि विमल तीर्थ कहते हैं। वहां पे पिशाच मोचन कुंड है। वहां के जो लोकल पंडित हैं वो बिलीव करते हैं इस बात से कि पितृपक्ष में अगर वहां पे सितंबर अक्टूबर का जो महीना होता है, just preceding fortnight, one fortnight preceding नवरात्रि से पहले, अगर वहां रिचुअल्स परफॉर्म किए जाएं तो भी पितृदोष से या पितृशाप से मुक्ति मिलती है और आपके पितृ बहुत प्रसन्न होते हैं। तो ये था कुछ जो मैंने आपको बताया कि अगर ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हो, इस तरह की स्थिति आपके कुंडली में हो, तो इस तरह के नियम या इस तरह की रेमेडीज को आप कर सकते हैं। आपको अवश्य ही भगवान सफलता देंगे और इस दोष से मुक्ति दिलाएंगे। धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री कृष्ण।